Good morning students, I hope कि आप सब लोग अच्छे होंगे और अपना ख्याल रख रहे होंगे। आज के इस वीडियो में हम लोग पढ़ने वाले हैं एक न्यू चैप्टर uh, जिसका नाम है ट्रांसपोर्ट या फिर ट्रांसपोर्टेशन इन इंडिया। वो आपके पब्लिकेशन के हिसाब से बुक में उसका जो टाइटल है वो चेंज हो सकता है, तो उससे कोई भी मतलब नहीं है, कोई फ़र्क नहीं पड़ता है, उसके अंदर का जो मैटर है वो सेम है। ठीक है, तो ट्रांसपोर्ट चैप्टर हम शुरू करेंगे आज, और मैं ये कोशिश करूँगा कि ये एक लॉन्ग वीडियो हो, लेंदी वीडियो हो, जिसमें पूरा का पूरा चैप्टर मैं कवर कर सकूँ। And this is a new chapter for you, तो आपका सिलेबस भी आगे बढ़ते रहना चाहिए। और इसके नोट्स आप बना लीजिएगा, मैंने जितने भी पॉइंट वाइज दिए हैं यहाँ पर, क्योंकि आपके जो क्वेश्चन आते हैं वो आते हैं ना राइट थ्री पॉइंट्स या थ्री कैरेक्टरिस्टिक या थ्री इंपॉर्टेंट या फिर थ्री एडवांटेजेस, थ्री डिसएडवांटेजेस, है ना, थ्री टू वन जो भी आता है, तो पॉइंट वाइज ज़्यादातर चीज़ें इसमें दी हुई हैं। तो आप ये पूरे के पूरे चैप्टर को अपने कॉपी में इसके नोट्स बना लीजिएगा, ताकि फर्दर आपको याद करने में कोई भी परेशानी ना हो। दूसरी चीज़ मैं ये बताना चाहूँगा कि I am not well, तो आपको मेरी आवाज़ में थोड़ी सी, थोड़ी सी खराश सुनने को मिल सकती है, तो उसके लिए I am sorry, मैं कुछ कर नहीं सकता हूँ इसके बारे में, तो उसको एडजस्ट कर लीजिएगा। तो चलिए शुरू करते हैं हम आज का चैप्टर जो कि है ट्रांसपोर्ट। अब ट्रांसपोर्ट के बारे में अगर हम बेसिक बात करें तो किसी भी कंट्री एक्स वाई जेड, किसी भी कंट्री की जो इकोनॉमी होती है, ठीक है, इकोनॉमी ऑफ एनी नेशन, जो मैंने कहा ना, किसी भी कंट्री की जो इकोनॉमी होती है वो किस पर चलती है कि उस कंट्री का इंफ्रास्ट्रक्चर कैसा है, ठीक है, और इंफ्रास्ट्रक्चर का ही एक कंपोनेंट क्या है, ट्रांसपोर्ट सिस्टम, ठीक है ना। किस पर डिपेंड करती है इकोनॉमी? इंफ्रास्ट्रक्चर पर, और इंफ्रास्ट्रक्चर का ही एक कंपोनेंट है ट्रांसपोर्ट सिस्टम। तो इसीलिए जो ट्रांसपोर्ट सिस्टम है वो एक इंपॉर्टेंट रोल प्ले करता है किसी भी कंट्री के इकोनॉमी में। लेकिन हम यहाँ पर क्योंकि इंडिया के बारे में पढ़ रहे हैं तो important role in Indian economy, ठीक है, किस तरह से करता है, these are कुछ पॉइंट्स यहाँ पर दिए हुए हैं। देखिए, इंटीरियर रीजन्स को आपस में जोड़ना, आप देखते हैं ना रातों में जो हाईवेज़ होते हैं उन पर ट्रक्स अपना सामान लेकर जा रहे होते हैं, गुड्स करियर एक जगह से दूसरी जगह, यानी कि पूरे कंट्री में जितने भी स्टेट हैं, जितने भी सिटीज़ हैं, उन सबको आपस में कनेक्ट करता है क्या, ट्रांसपोर्ट। अगर ट्रांसपोर्ट ना हो, और यहाँ पर किसी पर्टिकुलर टाइप ऑफ ट्रांसपोर्ट की बात नहीं हो रही कि मैंने आपको ट्रक बता दिया है तो आप फिर ट्रक पे ही स्टिक हो जाएंगे, नहीं, एक्स वाई जेड जितने भी मीन्स ऑफ ट्रांसपोर्ट होते हैं, एयर, वाटर, रेल या फिर रोड ट्रांसपोर्ट, मैं सभी की बात कर रहा हूँ यहाँ पर। ये क्या करते हैं, इंटीरियर रीजन्स को या फिर आम भाषा में कह लें तो अपने कंट्री के जो अदर एरियाज़ हैं उन सबको आपस में कनेक्ट करते हैं, ठीक है। जिसकी वजह से क्या होता है, हमें रिसोर्सेज को यूज़ करने में आसानी होती है। मान लीजिए कि कोई चीज़ हमारे यहाँ नहीं होती है, जैसे कि मसाले हमारे यूपी में नहीं होते, मसाले साउथ में होते हैं, केरल, कर्नाटक, तमिलनाडु में। अब आप इमेजिन करिए कि तमिलनाडु से यूपी की तरफ कोई रोड, कोई रेल या कोई एरोप्लेन आता ही नहीं है, तो आप कैसे लेकर आएंगे? कोई जहाज़ भी नहीं आता है, पानी वाला शिप, तो आप वहाँ से मसाले कैसे इंपोर्ट करेंगे? आप नहीं कर सकते, ठीक है। कैसे कर पाएंगे? या तो रेलवे लाइन होनी चाहिए या तो एयरपोर्ट से कनेक्टिविटी होनी चाहिए। और बेसिकली एयरपोर्ट से हम सामान बहुत कम ही लेकर आ पाएंगे, इतना ज़्यादा तो उसकी कैपेसिटी भी नहीं होती। या तो शिप्स की कनेक्टिविटी होनी चाहिए जो कि यूपी से हो नहीं सकती, ठीक है। बेसिकली रोड या रेल तो होना ही चाहिए, इसीलिए तभी ये हो पाएगा कि हम वहाँ से मसाले यूपी की तरफ ले आएँ। ये मैं बस आपको दो स्टेट का एग्जाम्पल दे रहा हूँ, ठीक है। तो हम हेल्प करते हैं इसी तरह से, ठीक है। जैसे यूपी में गेहूं चावल बहुत ज़्यादा होता है तो हम उन तक कैसे पहुंचाएंगे? बाय रोड। तो ये क्या करता है, रिसोर्सेज को यूज़ करने में हेल्प करता है और अलग-अलग रीजन्स को आपस में जोड़ता है। इंडस्ट्रियलाइजेशन में ये हेल्प करता है। अब आपको नई नई इंडस्ट्री बनानी है तो जाहिर सी बात है उसके लिए बहुत सारा सामान चाहिए, और इंडस्ट्री बनने के बाद आपको क्या चाहिए, बहुत ज़्यादा रॉ मटेरियल चाहिए। फिर आप उसका प्रोडक्ट, प्रोडक्ट बनाएंगे, प्रोड्यूस करेंगे उसको, ठीक है। और फिर मार्केट तक पहुंचाने के लिए अगेन आपको क्या चाहिए, ट्रांसपोर्ट। अर्बनाइजेशन, इसको भी ये इंक्रीज़ करता है या फिर इसको हेल्प करता है ग्रो करने में। It transport goods from one place to another, जो कि मैंने आपको अभी पहले ही पॉइंट में एक्सप्लेन कर दिया था कि सामान को एक जगह से दूसरी जगह ले जाने के लिए ये बहुत ही ज़्यादा हेल्पफुल होते हैं, ठीक है। उसके अलावा नेचुरल डिज़ास्टर जब आते हैं तो उसमें नुकसान बहुत ज़्यादा मिनिमाइज़ किया जा सके उसमें भी हेल्प करते हैं। जैसे कि लोगों को एक जगह से दूसरी जगह ले जाना, या फिर लोगों को इमरजेंसी किट या फर्स्ट एड किट या फिर फूड वगैरह डिस्ट्रीब्यूट करना है तो उसके लिए भी ट्रांसपोर्ट का अच्छा यूज़ किया जाता है। ये एक अच्छा रोल प्ले करते हैं उसमें, ठीक है। नेक्स्ट, नेक्स्ट क्या है कि लोगों का एक जगह से दूसरी जगह जाना भी इजी हो जाता है, जैसे कि पुराने समय में, ठीक है। जैसे कि हम पुराने समय की बात कर लें, मान लीजिए हम लखनऊ की बात कर लेते हैं, बहुत पुराने लखनऊ की बात कर लेते हैं, जहाँ पर जो अमीर लोग होते थे उनके पास इक्का या तांगा होता था तो वो उसका यूज़ करके one place to another place चले जाते थे। लेकिन जो आम लोग होते थे, जो पुअर लोग होते थे, वो ज़्यादातर पैदल यात्रा करते थे, ठीक है ना, वाई वॉक, वो पैदल चलते थे। तो आप इमेजिन करिए कि अगर लखनऊ से कानपुर पैदल कोई जा रहा है तो आप समझ रहे हैं ना कितनी परेशानी की, परेशानी का सामना करना पड़ेगा उस इंसान को। लेकिन ट्रांसपोर्ट सिस्टम आने से ये फ़ायदा है कि हम लखनऊ से कानपुर डेढ़ से दो घंटे में पहुंच जाएंगे, वो डिपेंड करता है कि ट्रैफिक कितना है। तो easy movement of people across the region enable करता है हमारा ट्रांसपोर्ट, ठीक है। अब ट्रांसपोर्ट की क्योंकि कई सारे मीन ऑफ ट्रांसपोर्ट में कई सारी कैटेगरीज हैं, जैसे कि सबसे पहला है हमारा रोडवेज़। रोडवेज़ यानी कि बाई रोड जो चीज़ें हम चलाते हैं, हैवी व्हीकल या छोटी मोटी मोटरसाइकिल वगैरह, रोड पे जो चीज़ें चलती हैं, जो वाहन चलते हैं, वो आते हैं रोडवेज़ में, ठीक है। तो India has one of the largest network of roadways in the world. India के पास पूरे वर्ल्ड में अगर कहा जाए तो सबसे बड़े नेटवर्क में से एक नेटवर्क है, ठीक है। लेंथ ऑफ रोड पर 100 स्क्वायर किलोमीटर की 100 स्क्वायर किलोमीटर के रेंज में कितने किलोमीटर की रोड है उसको हम कहते हैं डेंसिटी ऑफ रोड्स। और अगर इस पैरामीटर पर देखा जाए तो Kerala has the highest density of road, की केरला में पर 100 स्क्वायर किलोमीटर पर सबसे ज़्यादा किलोमीटर रोड्स बनी हुई है, ठीक है। India has the large network of 41 lakh kilometres of road, जिसकी वजह से ये क्या बन जाता है, second largest road network in the world. अब ये जो नेटवर्क है इसमें क्या-क्या चीज़ें आती हैं, कौन-कौन सी रोड्स आती हैं, इसमें आते हैं हमारे नेशनल हाईवे, जिसे हम हिंदी में कहते हैं राष्ट्रीय राजमार्ग, ठीक है। अगर आप किसी भी शहर में रहते हैं तो आपके शहर से कोई हाईवे जाता है ना, तो ऊपर ग्रीन कलर का बोर्ड लगा होता है, उस पर लिखा होता है N H twenty one, N H twenty four, N H forty seven, कोई भी नंबर लिखा हो सकता है। तो वो जो होता है एन एच का मतलब नेशनल हाईवे, और उसके बाद जो नंबर लिखा है वो हाईवे का नंबर है, ठीक है, नेशनल हाईवे। इसी तरह से स्टेट हाईवेज होते हैं, डिस्ट्रिक्ट रोड्स होते हैं और रूरल रोड्स भी होते हैं। और उसके बाद आते हैं बॉर्डर रोड्स, जो कि किसी कंट्री के बॉर्डर से, अ, कनेक्ट करते हों, ठीक है। इनके बारे में भी हम आगे डिटेल में पढ़ेंगे। तो इतना आप समझ गए रोडवेज़ के बारे में। आगे बढ़ते हैं, अब हम पढ़ेंगे नेशनल हाईवे के बारे में। नेशनल हाईवे वो हाईवेज या वो रोड जो अक्रॉस the country मूव करती हैं, मतलब लोगों को अक्रॉस द कंट्री जाने में हेल्प करती हैं और कनेक्ट करती हैं वेरियस सिटीज़ को। एंड ये मेंटेन की जाती हैं किसकी तरफ से? सेंट्रल गवर्नमेंट की तरफ से। I repeat कि वो रोड जो अक्रॉस द कंट्री जाती हैं और कनेक्ट करती हैं वेरियस सिटीज़ को, इनको मेंटेन किया जाता है सेंट्रल गवर्नमेंट यानी कि केंद्र सरकार की तरफ से। ऐसी रोड्स को, ऐसी सड़कों को हम कहते हैं नेशनल हाईवे या फिर एनएचएस। ठीक है, अब एनएचएस के बारे में कुछ फैक्ट पढ़ लेते हैं हम। पहला फैक्ट, पूरे रोड ट्रैफिक का 40% कौन हैंडल करता है? एनएचएस यानी कि नेशनल हाईवे। दूसरा, ट्रैफिक जो है वो क्यों बढ़ रहा है नेशनल हाईवेज पर? Because of industrialisation. अगर आपने देखा होगा तो नेशनल हाईवे के आसपास आपको कई इंडस्ट्रीज दिख जाएंगी जो कि सिटी का आउटर होता है, बेसिकली सिटी के अंदर नहीं, आउटर साइड में। ठीक है, तो इंडस्ट्रियलाइजेशन की वजह से रॉ मटेरियल और फिर गुड्स को इधर से उधर ले जाने के लिए बहुत ज़्यादा ट्रैफिक बढ़ गया है और जहाँ जहाँ इंडस्ट्री है वहाँ वहाँ पर लोगों ने रहना भी शुरू कर दिया है, तो अर्बनाइजेशन भी बढ़ रहा है। इसकी वजह से नेशनल हाईवेज़ पर क्या हो रहा है? ट्रैफिक बढ़ रहा है। तो हेल्प ही हो रही है एक तरह से, नेशनल हाईवे इसमें भी इंपॉर्टेंट रोल प्ले कर रहा है। अब national highway authority of India, ये एक डिपार्टमेंट है जिसको एनएचएआई भी कहते हैं। आपने अक्सर जब कभी भी आप हाईवेज़ पर जाते हैं और टोल देते हैं तो उसके ऊपर लिखा होता है एनएचएआई, ठीक है, राष्ट्रीय राजमार्ग प्राधिकरण हिंदी में इसे कहा जाता है। कब बना था ये? 1988 में। इसका काम क्या है, ये किसकी जिम्मेदारी लेता है? नेशनल हाईवे को बनाना, यानी कि construction national highways and implementing project which are related to the improvement. अगर नेशनल हाईवे पे कोई कमी है, मान लीजिए नेशनल हाईवे पे पानी की कमी है, लोग जो जाते हैं लंबा लंबा मतलब 100 किलोमीटर 200 किलोमीटर की लेंथ का नेशनल हाईवे और बीच में कहीं खाने पीने की कोई सुविधा नहीं है, तो अगर उसके किनारे कुछ बनवाना है, रोड साइड पर कोई ढाबा बनवाना है, कोई रेस्टोरेंट बनवाना है, पानी की सुविधा देनी है, तो वो कौन देखेगा? एनएचएआई उसको देखेगा। ठीक है, एनएचएआई के अलावा बिसाइड्स एनएचएआई यानी कि national highway authority of India, public work department, ठीक है, एंड बॉर्डर रोड ऑर्गेनाइजेशन, ये दो भी ऐसी ऑर्गेनाइजेशन है जो कि नेशनल हाईवेज़ को मेंटेन करती हैं। अब नेशनल हाईवे यानी कि national highway authority of India के अंदर में कौन-कौन से प्रोजेक्ट आते हैं? एक है गोल्डन क्वाड्रिलेटरल एंड दूसरा है north south and east west corridor. इसके बारे में अभी हम थोड़ा सा आगे पढ़ेंगे। ठीक है, तो ये पॉइंट आप नोट कर लीजिएगा। आगे बढ़ते हैं।
गोल्डन क्वाड्रिलेटरल, इसके बारे में अगर हम पढ़ें तो पहला पॉइंट इसमें आएगा कि it is the largest express highway है, प्रोजेक्ट है, एक्सप्रेस हाईवे प्रोजेक्ट है इंडिया का। लार्जेस्ट क्यों है? क्योंकि ये चार मेट्रोपॉलिट पॉलिस सिटीज़ को जोड़ता है। कौन-कौन से चार सिटीज़ हैं वो, जिसमें आता है दिल्ली, मुंबई, कोलकाता एंड चेन्नई। अगर आप मैप पर इसको देखेंगे तो आप देखेंगे कि ये ईस्ट वेस्ट साउथ नॉर्थ चार डायरेक्शन में ये सिटीज़ लाई करते हैं या सिचुएटेड है। जैसे कि आप दिल्ली को देखेंगे तो दिल्ली नॉर्थ में है, मुंबई किधर है? मुंबई है हमारा वेस्ट में, कोलकाता ईस्ट में है और चेन्नई साउथ में है। ठीक है, तो इस तरह से इन्होंने क्या किया, चारों के चारों direction east west north and south, in direction को जोड़ दिया है। ठीक है, तो इस तरह से ये बन गया है, इसीलिए इसको कहते हैं गोल्डन क्वाड्रिलेटरल। ठीक है, the golden quadrilateral has enabled the industrial growth. इसके बनने से क्या हुआ है, इंडस्ट्रियल ग्रोथ हुई है। Of all small towns through which is passed. कहाँ कहाँ पर इंडस्ट्रियल ग्रोथ हुई है, वो हर छोटे शहर या छोटे कस्बे से जहाँ से ये रोड या गोल्डन क्वाड्रिलेटरल की रोड पास होती हैं। Of all small towns through which it is passes and has provide an impetus to truck transport throughout India. और ट्रक को एक जगह से दूसरी जगह जाने के लिए और ख़ासकर मेट्रोपोलिस सिटीज़ तक जाने के लिए एक अच्छा खासा प्रेरणा का सोर्स है ये। ठीक है, इम्पीटस का मतलब होता है प्रेरणा, अगर हम लिटरल मीनिंग की बात करें तो। तो पहला पॉइंट क्या है कि एक लार्जेस्ट एक्सप्रेस हाईवे प्रोजेक्ट है जो कि चार मेट्रोपॉलिटन सिटीज़ को आपस में जोड़ता है। ठीक है, और दूसरा क्या है कि इसकी वजह से इंडस्ट्रियलाइजेशन बढ़ा है हर उस स्मॉल टाउन में जहाँ से ये पास होते हैं। आगे देखें हम, north south and east west corridor. तो पहला point, the north south and east west corridor is the largest ongoing highway project in India. ठीक है, अभी जो कि चल रहा है, ऑनगोइंग है। अब आप देखिए कि नॉर्थ साउथ ईस्ट वेस्ट, जैसे आपने गोल्डन क्वाड्रिलेटरल में देखा था वैसे ही यहाँ पर भी आपको चारों डायरेक्शन देखने के लिए मिलते हैं। सेकंड पॉइंट, इसका एम क्या है? इसका एम है कि कश्मीर से कन्याकुमारी और पोरबंदर से सिलचर को कनेक्ट करना। अब अगेन आप देखेंगे श्रीनगर कहाँ है? नॉर्थ में। कन्याकुमारी कहाँ है? साउथ में। पोरबंदर कहाँ है? वेस्ट में। और सिलचर कहाँ है? ईस्ट में। ठीक है, तो इसका भी काम क्या है कि ये चारों जो कॉर्नर है इंडिया के उसको आपस में कनेक्ट करता है। नेक्स्ट टॉपिक आता है हमारा एक्सप्रेस हाईवे, इसके बारे में पढ़ते हैं।
Express highway are six lane roads. ये कैसे रोड्स होते हैं? सिक्स लेन रोड्स होते हैं जो कि हाई स्पीड मूवमेंट प्रोवाइड कराते हैं। जैसे कि आप देखिए शहरों के बीच में क्या होता है कि एक स्पीड लिमिट होती है कि आप 40 किलोमीटर से ज़्यादा की स्पीड से चलाओगे तो आपका चालान हो जाएगा। ऐसे ही आप अगर एक्सप्रेस वे पे जाते हो तो वहाँ पे 40 किलोमीटर की लिमिट नहीं होती है, वहाँ पे आपको मिलेगी 80, 90, 100 किलोमीटर पर आवर की स्पीड। क्यों? क्योंकि बीच में किसी भी तरह का कोई ट्रैफिक नहीं है, ये हाइट पर बने होते हैं, कोई साइड से आने वाला भी नहीं है, ठीक है। तो आप बहुत ही स्पीड से मूव कर सकते हैं बिना किसी ऑब्स्टिकल के, बीच में कुछ भी नहीं आता है, कोई ब्रेकर नहीं है, कुछ भी नहीं है, ठीक है। तो इस तरह की सिक्स लेन रोड को हम क्या कहते हैं? हाईवेज कहते हैं, एक्सप्रेस वेज कहते हैं या एक्सप्रेस हाईवे कहते हैं, ठीक है। दोनों ही कह सकते हैं, एक्सप्रेस वे या एक्सप्रेस हाईवेज। अब इसके कुछ एग्जाम्पल भी हैं, जैसे कि यमुना एक्सप्रेसवे। यमुना एक्सप्रेसवे क्या करता है? ग्रेटर नोएडा को कनेक्ट करता है आगरा से, ठीक है। ये एक सिक्स लेन एक्सप्रेसवे है, ठीक है। और दिल्ली एंड आगरा के बीच की जो दूरी है, जिसमें जो टाइम लगता था, उसको इसने रिड्यूस कर दिया है, ठीक है। कितना? दो घंटे तक रिड्यूस कर दिया है, रिड्यूस कर दिया है दो घंटे तक। And connects the main towns located on the eastern side of river Yamuna. It has helped farmer to transport their agriculture, horticulture and dairy product to major cities. और यमुना एक्सप्रेसवे ने और क्या हेल्प की है कि यमुना के आसपास जो भी एग्रीकल्चर करने वाले फार्मर्स रहते हैं, जो कि एग्रीकल्चर करते हैं, हॉर्टिकल्चर करते हैं या डेयरी, डेयरी प्रोडक्ट को वो प्रोड्यूस करते हैं, वो अपने सामान को एक जगह से दूसरी जगह आसानी से ले जाते हैं क्योंकि उनके गांव के बीच से एक एक्सप्रेसवे गुजर रहा है, ठीक है। अगला एक एग्जाम्पल देखते हैं, ये क्या है? ये है Ahmedabad Vadodara expressway. It was India's first four lane expressway. अगर हम इंडिया में एक्सप्रेसवे की बात करें, फोर लेन एक्सप्रेसवे की बात करें, तो ये क्या था? इंडिया का पहला फोर लेन एक्सप्रेसवे था। इसने जो टाइम ड्यूरेशन है अहमदाबाद से वडोदरा के बीच का, उसको कम कर दिया कितना? एक घंटा। एक और एग्जाम्पल, मुंबई पुणे एक्सप्रेसवे। ये इंडिया का पहला six lane high speed tolled expressway है, ठीक है। It has separate tunnel and complete fencing to prevent crossing by human और एनिमल्स। इसको जो टनल्स जो है या फिर जो रोड है उसमें फेंसिंग कर दी गई है ताकि किसी भी तरह की जो क्रॉसिंग होती है एनिमल या ह्यूमन की तरफ से उसको रोक दिया है, किसी तरह का एक्सीडेंट ना हो, लोग हाई स्पीड मूव कर सकें।
अगला एग्जाम्पल है इसका Panipat expressway. It has been constructed to decongest the traffic on the busy Delhi Amritsar route. देखो, दिल्ली से अमृतसर रूट पे बहुत ज़्यादा ट्रैफिक होता था, उससे टैकल करने के लिए पानीपत एक्सप्रेसवे बनाया गया है। ठीक है, ये क्या है, 10 किलोमीटर लंबा एलिवेटेड हाईवे है हरियाणा में। क्लियर? तो ये सारी बात हो गई हमारी एक्सप्रेसवेज की या एक्सप्रेस हाईवेज की। अगला टॉपिक हमारा जो है वो है state highway. State highway, these are constructed and maintained by state government. जैसे आपने नेशनल हाईवे में देखा था कि सेंट्रल गवर्नमेंट उसको मेंटेन करती थी या कंस्ट्रक्शन करती थी, यहाँ पे स्टेट हाईवेज को कौन मेंटेन और कंस्ट्रक्ट कर रहा है? State government. और स्टेट हाईवेज करते क्या हैं? ये किसी भी स्टेट के अंदर सिटीज़ को आपस में लिंक करते हैं, ठीक है, या फिर सिटी को जाकर जोड़ देते हैं किसी भी नेशनल हाईवे से। तो अगर आपको सिटी के अंदर से किसी नेशनल हाईवे पे जाना है तो आप किसी स्टेट हाईवे से होते हुए नेशनल हाईवे पे जाएंगे, ठीक है। अब यहाँ पे डिफरेंस भी देख लीजिए, आपके एग्जाम में डिफरेंस भी आ जाते हैं कि any two any three differences. तो डिफरेंस क्या है national highway and state highway. National highway आप पढ़ चुके हैं, लेकिन इस फॉर्मेट में आपको बता रहा हूँ। नेशनल हाईवे क्या है कि मेंटेन किए जाते हैं, कंस्ट्रक्ट किए जाते हैं सेंट्रल गवर्नमेंट की तरफ से, ये किए जाते हैं स्टेट गवर्नमेंट की तरफ से। नेशनल हाईवे कनेक्ट करते हैं मेजर सिटीज़ को, इंडस्ट्रियल सेंटर को, या फिर जो भी हमारे धार्मिक प्लेसेस हैं उनको अक्रॉस the country, ठीक है। और स्टेट हाईवे क्या करते हैं, कनेक्ट करते हैं डिस्ट्रिक्ट हेडक्वार्टर्स, यानी कि शहरों को आपस में कनेक्ट करते हैं, टूरिस्ट सेंटर्स को कनेक्ट करते हैं, और अगर उस क्षेत्र में या उस राज्य में कोई, अ, धार्मिक प्लेस है तो उसको भी आपस में कनेक्ट करते हैं। कौन? स्टेट हाईवे, ठीक है। तो हमने नेशनल हाईवे पढ़ लिया, हमने स्टेट हाईवे पढ़ लिया, अभी हम पढ़ेंगे डिस्ट्रिक्ट रोड्स। डिस्ट्रिक्ट रोड्स क्या होती हैं? These road connects area of production with market in a district. एक डिस्ट्रिक्ट में जो एरिया ऑफ प्रोडक्शन होता है, जैसे कि किसी एक जगह पर इंडस्ट्री है, वहाँ से मार्केट के बीच जो सड़क जा रही है वो क्या है? डिस्ट्रिक्ट रोड है। ऐसे ही बहुत सारी छोटी-छोटी सड़कें होती हैं जो कि डिस्ट्रिक्ट रोड्स की कैटेगरी में आती हैं। They also connect talukas. तालुक भी एक यूनिट ऑफ एरिया होता है। अगर हम देखें पॉलिटिकल डिवीज़न उसका, तो एक तालुका होता है, ठीक है। तो उनको भी आपस में ये कनेक्ट करते हैं और district headquarter within the states, इनको भी आपस में कनेक्ट करते हैं। Now rural roads. Rural roads कितनी हैं? अगर हम रूरल रोड की बात करें तो total road length in the country, पूरे इंडिया में जितनी भी रोड्स हैं उसकी 80% क्या है? रूरल रोड्स हैं, ठीक है। पूरे इंडिया में जितनी भी रोड्स हैं उसकी 80% रूरल रोड्स हैं।
These road facilitate the movement of agriculture produce. अब देखिए रूरल रोड के नाम से ही आपको पता चल रहा है कि ये गाँवों में होती होंगी, ठीक है। अगर आपको नहीं पता चल रहा है तो मैं बता दे रहा हूँ कि ये गाँव में ही होती हैं। और इनका जो रोल होता है वो ये कि जो भी एग्रीकल्चर प्रोड्यूस है उसको शहरों तक लाना, ठीक है। अब आप इसको ऐसे देखिए, इसकी जो हायरार्की है वो ऐसे काम करती है कि गांव से कोई भी, मान लीजिए किसी ने शुगर केन ग्रो किया है तो गांव से शुगर केन को रूरल रोड से लेकर जाना है। अब जो गांव की सड़क है वो कहाँ जाएगी, डिस्ट्रिक्ट रोड्स पर, ठीक है। अगर आपको उसी डिस्ट्रिक्ट में किसी इंडस्ट्री में देना है तो वेल एंड गुड, आप वहीं दे सकते हो। अगर आपको कहीं और शहर में देना है तो आप उस डिस्ट्रिक्ट रोड से कहाँ जाओगे, स्टेट हाईवे पे, ठीक है। अगर आपको स्टेट हाईवे पर किसी इंडस्ट्री में देना है तो ठीक है, अगर आपको किसी दूसरे स्टेट में ही देना है तो फिर आप उस स्टेट हाईवे से कनेक्ट हो जाओगे नेशनल हाईवे पे, then आप जाओगे दूसरे स्टेट में और वहाँ पर जाके अपना प्रोडक्शन दे सकते हो। इस तरह से ये काम करता है। तो क्या काम है रूरल रोड्स का? एग्रीकल्चर जो प्रोड्यूस होता है उसको एक जगह से दूसरी जगह ले जाने के लिए, ठीक है, या फिर जो प्रोडक्शन हो चुका है उसको मार्केट सेंटर तक ले जाने के लिए। सन 2000 में prime minister rural road scheme, ये नाम याद कर लीजिए, एक कीवर्ड है, ये आप यूज़ कर सकते हैं अगर आता है आपके एग्जाम में। Prime minister rural road scheme, इसको लॉन्च किया गया था दिसंबर 2000 में by the government of India, ठीक है, to provide connectivity to the rural areas. किस लिए लॉन्च किया गया था कि जो गांव है उनसे शहरों को कनेक्ट किया जा सके, ठीक है। नेक्स्ट टॉपिक है हमारा बॉर्डर रोड्स। बॉर्डर रोड्स मैंने आपको बताया था शुरू में ही कि जो हमारी नेशनल बाउंड्री है, जो हमारा इंडिया है, वो अगर किसी भी दूसरे कंट्री से कनेक्ट कर रहा है, उस तरह की रोड्स को हम कहते हैं बॉर्डर रोड्स, जो कि बॉर्डर पे हो, बॉर्डर पर होती हैं। The border road organisation, जिसको हम शॉर्ट में बी आर ओ कहते हैं, setup to strengthen the defence of the country. Basically इनका जो काम होता है वो क्या होता है कि जो डिफेंस है इंडिया का, जो आर्मी है, उसको ताकतवर बनाया जाए। बी आर ओ क्या करता है? बिल्ड करता है highest road in the world running from Manali to Leh. उसने ये किया है। अगर आप कभी भी लद्दाख गए हैं बाइक से या बस से, तो आप देखते होंगे वहाँ पर कई सारी चीज़ें, कई सारे रोड हैं, हाईएस्ट रोड्स बनी हुई हैं, जो कि कौन मेंटेन करता है? B R O, border road organisation. और इसमें बहुत सारे, ज़्यादातर जो लोग होते हैं वो आर्मी के ही होते हैं, ठीक है। तो ये है हमारी बॉर्डर रोड्स। अब अगर हम एडवांटेज की बात करें कि एडवांटेज क्या है रोडवेज का, तो पहला पॉइंट, They provide door to door services. भाई जाहिर सी बात है कि सड़कें आपके दरवाजे तक आती हैं, आप घर से निकल के कहाँ जाते हो? रोड पर, है कि नहीं? कोई भी सामान बेचने आ रहा है तो बाई रोड ही आपके घर पर आ रहा है, आपको कहीं जाना है तो आप रोड से जाओगे। The cost of construction of roadways is much lower than that of railway. अगर हम रेलवे की तुलना में बात करें, रेलवे के कंपैरिजन में बात करें, तो रोडवेज़ को या रोड्स को बनाने में कम खर्चा आता है, मच लोअर देन रेलवेज़। ठीक है। Roadways can be constructed in hilly region. पहाड़ों पर भी रोड बनाई जा सकती हैं। अगर आप हिमाचल जाते हो घूमने के लिए, जैसा कि मैंने अभी आपको बी आर ओ के बारे में बताया, कश्मीर जाते हो, उत्तराखंड जाते हो, नॉर्थ ईस्ट जाते हो, तो आप देखते हो कि पहाड़ों पर ट्रेन नहीं जाती है, पहाड़ों पर रोड्स जाती हैं। तो रोडवेज़ का एक फ़ायदा ये भी है कि पहाड़ों पर भी रोड्स बनाई जा सकती हैं। ठीक है। अगला पॉइंट है roadways supplement the other mode of transport. कैसे सप्लीमेंट? देखो भाई, अगर हम रोडवेज़ की बात करें तो अगर आपको मान लीजिए रेलवे स्टेशन जाना है तो कैसे जाओगे? घर से ट्रेन पकड़ के तो रेलवे स्टेशन जाओगे नहीं, आप बाई रोड ही जाओगे। ठीक है। अगर आपको पोर्ट पे जाना है तो भी बाई रोड जाओगे, उसके बाद आपको शिप मिलेगा। एयरपोर्ट जाना है तो भी आप बाई रोड जाओगे। कैसे भी आपको जाना है, किसी भी जगह जाना है, अगर आपको किसी भी other type of other mean of transport का यूज़ करना है तो आपको रोड का यूज़ तो करना ही करना है। अब आप सोचो कि आपके घर से कोई भी रोड जाती ही नहीं है और आपके घर से एयरपोर्ट बीस पच्चीस किलोमीटर दूर है, आपके घर से जो रेलवे स्टेशन है वो तीस पैंतीस किलोमीटर दूर है, तो it will be problematic for you. तो क्या है, जो रोडवेज़ हैं वो सप्लीमेंट्री हैं, सप्लीमेंट्स की तरह काम करती हैं अदर मोड ऑफ ट्रांसपोर्ट्स के लिए। ठीक है। डिसएडवांटेज क्या है इसके, ये भी देख लेते हैं, क्योंकि हर सिक्के के दो पहलू होते हैं, आपने कहावत सुनी होगी, तो जिस चीज़ के फ़ायदे हैं उसके नुकसान भी हैं। First point, road network inadequate है इंडिया की लार्ज पॉपुलेशन के हिसाब से। इंडिया में ट्रैफिक बहुत ज़्यादा है क्योंकि पॉपुलेशन बहुत ज़्यादा है और उसके कंपैरिजन में देखा जाए तो rail, road network is inadequate. ठीक है। सेकंड पॉइंट क्या है कि पूरे इंडिया में जितनी भी रोड्स हैं उसमें से आधी से ज़्यादा तो अनमेटल्ड है, जिसकी वजह से वो रेनी सीजन में यूज़ के लायक नहीं बचती हैं, उसमें मड हो जाता है, मडी हो जाती हैं वो। ठीक है। नेशनल हाईवेज़ की बात करें तो वो भी इनफ नहीं है अगर हम लार्ज पॉपुलेशन को माइंड में रखते हैं। इतनी ज़्यादा पॉपुलेशन है उसको देखते हुए नेशनल हाईवेज़ भी इनफ नहीं है। और अगर हम जो हाईवे सिटीज़ के अंदर से गुजरते हैं उनके साथ एक और प्रॉब्लम है कि वो कंजेस्टेड हो जाती हैं, क्योंकि शहर का सारा ट्रैफिक उन पे होता है। ठीक है, शहर के बाहर आपको हो सकता है ट्रैफिक ना मिले, कि विद इन द सिटी आप अगर देखोगे तो आपको बहुत ट्रैफिक मिलता है नेशनल हाईवेज़ पे भी। उसके अलावा कभी-कभी इंक्रोचमेंट आपको देखना पड़ता है कि जो हॉकर्स होते हैं या फिर आप जो सब्ज़ी मंडियाँ लगती हैं आपके शहर लखनऊ में ही अगर आप देखोगे तो सड़क के किनारे दोनों तरफ लोग सब्ज़ी वाले जो होते हैं वो बैठ जाते हैं सब्ज़ी बेचने के लिए, और उसके अलावा बैठते हैं तो कोई प्रॉब्लम नहीं है, कंजस्टेड हो जाता है, लेकिन उसके अलावा वो लोग अपनी बल्लियाँ वगैरह गाड़ने के लिए सड़कों को नुकसान भी पहुँचाते हैं। ठीक है, वहाँ पर डिगिंग कर देते हैं, तो ये सारी चीज़ें भी हैं। Next point, the passing of heavily loaded truck which carry a load above the prescribed limit also damage the road. अब क्या है कि जो रोड पर ट्रक चल रहे हैं, अगर उनके ऊपर हद से ज़्यादा, मान लीजिए अगर उसमें बोला गया कि आप एक टन सामान लोड कर सकते हो, लेकिन किसी ने डेढ़ टन या दो टन लोड कर दिया है, तो जाहिर सी बात है कि लिमिट से ज़्यादा अगर वज़न होगा तो सड़क पर डैमेज होना ही है। ठीक है, तो यहाँ पर हमने सारे टाइप ऑफ हाईवेज पढ़ लिए, यहाँ पर हमने एडवांटेज डिसएडवांटेज रोल ये सारी चीज़ें पढ़ ली हैं। तो इसी के साथ हमारा जो रोडवेज़ का टॉपिक है वो ख़त्म।